Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. <clears throat> देखिए, हमने EMPLOYEE STOCK OPTION PLAN जो चैप्टर स्टार्ट किया है, स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि कोई भी कंपनी जो है ESOP शेयर का ऑप्शन जो है एक vesting period के हिसाब से देती है। ये मीन्स एक बेसिक कंडीशन फुलफिल करनी होती है हर एम्प्लॉयज़ को अगर उनको जो है ESOP शेयर अवेल करना है। और मैंने आपको बताया था कि जो कंडीशन जो होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, या तो वो होती है सर्विस बेस्ड या होती है वो परफॉर्मेंस बेस्ड। सर्विस बेस्ड में देखा था, या तो वो कंपनी बोलेगी एक साल काम कर लो, दो साल काम कर लो, चार साल, पाँच पाँच जो भी को भी काम वो कर लो। लेकिन जो परफॉर्मेंस बेस्ड है वो होता है टारगेट बेस्ड होता है, राइट। तो अब तक हमने जो भी क्वेश्चन किए थे वो हमने देखा सर्विस बेस्ड पे। अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि परफॉर्मेंस बेस्ड पे हो तो फिर हम ESOP शेयर्स की कैलकुलेशन कैसे करेंगे, यानी ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, वो हम देखने जा रहे हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसको ध्यान से करना। देखिए परफॉर्मेंस बेस्ड वाला अगर आपने सिर्फ एक ये भी क्वेश्चन कर लिया so that means that is more और लेस suffice for you, right. वैसे देखिए सेवन भी है, एट भी है, बस सेवन एट में कोई डिफरेंस नहीं है, हार्डली जो सिर्फ डिजिट का ही डिफरेंस है। तो आप अगर आप क्वेश्चन सेवन भी करोगे so that is well enough for you. लेकिन क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझना होगा, थोड़ा डिफिकल्ट है बट समझना होगा। चलिए पढ़ते हैं question number seven. Lucky Limited grant hundred stock options to its 1500 employees on 1st of April 2014 for rupees 40. That means ये क्या है आपका exercise price depending on, upon the employees at the time of vesting of options. Options would be accessible within a year it is vested. यानी कि जब vesting, जो बेसिक कंडीशन फुल हो जाएगी उसके बाद एक साल का टाइम मिलेगा हर एम्प्लॉय को ESOP शेयर अवेल करने के लिए। मार्केट प्राइस चल रहा है that is seventy rupees each share. These options will vest at the end of one year, यानी कि ये जो ऑप्शन है ये वेस्ट हो जाएँगे, यानी कि वेस्ट मीन्स इनकी बेसिक कंडीशन फुल हो जाएगी। कब? If the earning of the company is fifteen percent. देखिए क्या हो रहा है कि बेसिक कंडीशन है कि फर्स्ट ईयर में अगर कंपनी पंद्रह परसेंट अगर कमा लेती है, ठीक है, तो फिर इन एम्प्लॉयज़ को जो है ये ESOP शेयर मिल जाएँगे या उनका अवेल करने के लिए उनको प्रोविज़न हो जाएगा। इसके बाद बोला कि और, और इट विल बी, ये बेस्ट नहीं होगा, ये वेस्ट होगा, vest. It will be vest at the end of year of two if the average earning of the two year is thirteen percent. और फिर बोल रही कंपनी कि अगर मान लो ये नहीं हुआ तो फिर सेकेंड ईयर में जो है थर्टीन परसेंट जो है वो पर एनम यानी कि एवरेज जो है इतना कमाएगी तो फिर जो है वो ESOP शेयर जो है वो वेस्ट हो जाएँगे।
वेस्ट नहीं हो जाएंगे, वेस्ट हो जाएंगे। That means जो बेसिक कंडीशन है वो फुलफिल हो जाएगी। या फिर lastly it will be vest at the end of third year if average of three years will be ten percent, यानी कि तीन साल का जो एवरेज कितना होना चाहिए, टेन परसेंट पर एनम अगर हो जाएगा तो भी जो है वो ESOP शेयर जो है वेस्ट हो जाएंगे, राइट। तो ये जो है ये इसकी है बेसिक कंडीशन। अब तक हम पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे, सर्विस बेस्ड, लेकिन अब आ गया परफॉर्मेंस बेस्ड, यानी कि कंपनी अगर पहले साल में पंद्रह परसेंट कमा लेगी तो फिर ESOP शेयर अवेल करने का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। अगर ये नहीं हुआ तो फिर सेकेंड ईयर में देखेंगे, यानी कि at the end of second year company अगर थर्टीन परसेंट पर के हिसाब से एवरेज कमा लेगी, एवरेज किसका, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का, अगर थर्टीन परसेंट कमा लेगी तो भी जो है ESOP शेयर्स के ऑप्शन खुल जाएंगे। ये भी नहीं होता तो फिर third year at the end of third year ten percent per annum, कैसे average of first year second year third year तीनों का एवरेज मिला के टेन परसेंट पर एनम जो अगर कंपनी कमा लेगी तो फिर ESOP शेयर के ऑप्शन जो है वो ओपन हो जाएंगे। क्लियर। आगे लिखा है eight thousand unvested options lapsed, यानी कि अनवेस्टेड मीन्स वो कंप्लीट ही नहीं कर पाए, कंप्लीट ही नहीं कर पाए। देखिए एट लाख आठ हज़ार आए कैसे ये, सॉरी डेढ़ हज़ार जो है वो क्या है, एम्प्लॉयज़ हैं, और हंड्रेड जो है वो कितना है, स्टॉक्स हैं। तो यानी कि ESOP कितने में टोटल डेढ़ लाख के, डेढ़ लाख में से आठ हज़ार जो है वो इकतीस तीन दो हज़ार पंद्रह को जो है वो अनवेस्ट हो गई, छः हज़ार जो है वो इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह को अनवेस्ट हो गई, फिर चार हज़ार जो है वो at the end of third year जो है वो अनवेस्ट हो गई। फिर आगे लिखा हुआ है earning of the Lucky Limited of the three financial, अब देखा है एक्चुअल अर्निंग कितनी हुई उनकी, कितनी हुई है फोर्टीन टेन एंड एट, लेकिन ये हर एक साल का अलग अलग गिवन है, एवरेज गिवन नहीं है हमें, right. Then 1250 employees exercise their vested options within a year and remaining options were lapsed, right. So देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको बहुत ध्यान से करना है। पहले हम इसका एक ब्लूप्रिंट बनाएंगे कि क्वेश्चन में क्या गिवन है और फिर देखेंगे इसकी कैलकुलेशन कैसे करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन, पहले देखिए मार्केट प्राइस कितना गिवन है सेवेंटी, एक्सेस प्राइस कितना कितना है इतना, ऑप्शन कितना आ गया थर्टी, ESOP शेयर्स आपको समझ आ गया था, ये आ गया था। अब देखिए टाइमलाइन ध्यान से देखिए, टाइमलाइन देखिए यहाँ पर, यहाँ से स्टार्ट हुआ था और यहाँ तक चलेगा, राइट। और फिर ये क्या होगा आपका एक्सरसाइज पीरियड, राइट। तो vesting period हो गया आपका तीन साल का, राइट। स्टार्टिंग में कितने थे, डेढ़ लाख शेयर थे ESOP, ठीक है। फिर लिखा था कि at the end of thirty first of March two thousand fifteen, देखो लिखा था ना, इस डेट को जो है आठ हज़ार लोग अनवेस्टेड हो गए। तो डेढ़ लाख में से आठ हज़ार कितने गए, एक लाख बयालीस हज़ार, वन लाख फोर्टी थाउजेंड, वो मैंने यहाँ लिख दिया।
राइट। फिर छः हज़ार और चले गए, वो मैंने यहाँ लिख दिया। चार हज़ार और चले गए, वो मैंने लिख दिया। ये मैंने क्यों लिखा? For the calculation of employees compensation expense. Clear. इसके बाद देखेंगे कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट। देखिए फर्स्ट ईयर में कितना प्रॉफिट है कंपनी को, चौदह परसेंट का। सेकंड ईयर में हम एवरेज एवरेज लेके चलेंगे, फर्स्ट और सेकंड ईयर का कितना होगा, बारह परसेंट। थर्ड ईयर में तीन और साल का एवरेज लेके चलेंगे, that means ten point three three years, right. <clears throat> तो देखिए वेस्टेड में क्या लिखा था कि अगर कंपनी पहले साल अगर पंद्रह परसेंट कमा लेगी तो वो वेस्ट होंगे। पहले साल देखिए टारगेट अचीव नहीं हुआ। सेकेंड ईयर में क्या बोला था कि अगर कंपनी, देखिए पहले साल कितना था, पंद्रह परसेंट था, सेकेंड ईयर में कितना था, तेरह परसेंट था, थर्ड ईयर में टेन परसेंट था, राइट। तो सेकेंड ईयर में देखिए अचीव नहीं हुआ, लेकिन फाइनल ईयर में जाके हो गया। तो देखिए अब calculation of employees compensation expense कैसे निकालेंगे, ध्यान से कैलकुलेशन देखना। देखिए ESOP शेयर्स कितना हो गया, one lakh forty two forty two thousand, ये समझ गए होंगे, one lakh fifty thousand minus eight thousand, क्योंकि देखिए इस पीरियड में हमें पता चल गया ना कि एक्सपेक्टेड जो है वो ये इतने हैं, राइट। तो one lakh forty thousand multiply by the value of option that is thirty multiply by one by two. Sir one by two को लिखा आपने, vesting period तो तीन साल का है, आपने वन बाई टू को लिखा। देखिए जब आप पहले साल अगर आपने दस, मतलब ये जो पंद्रह परसेंट नहीं कमाया तो अब अगले साल एक्सपेक्ट करोगे ना, नेक्स्ट ईयर का एक्सपेक्ट करोगे, तो इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे half, that means one by two. तो वैल्यू कितना गई, that is twenty one lakh thirty thousand. I repeat, one by two क्यों लिखा गया है, वो इसलिए कि आप जब जो vesting period था पंद्रह परसेंट आपने नहीं कमाया तो फिर आप जो है नेक्स्ट ईयर लेके चले गए, नेक्स्ट ईयर यानी कि और लिखा होता और सेकेंड ईयर, तो फिर नेक्स्ट ईयर लेके चलोगे, राइट। तो यहाँ पर आ गया हाफ। इसके बाद on thirty first March two thousand sixteen one thirty से आपको समझ आ गया होगा, multiply by the value option. अब आ गया टू बाई थ्री सर, यहाँ पर टू बाई थ्री क्यों हुआ है, क्योंकि सेकेंड ईयर तो चल ही रहा है out of total three years, क्योंकि यहाँ पर अब ऑप्शन अनवेस्ट यहाँ पे भी नहीं हुआ, ठीक है। तो इसका मतलब हमें ये ईयर भी काउंट करना पड़ेगा हमें। तो फर्स्ट ईयर तो चल लेके चलना था, सेकंड थर्ड ईयर में लेके जहाँ हमें मजबूर में जाना पड़ रहा है, क्यों, क्योंकि वो उसने जो है थर्टी परसेंट का जो टारगेट है वो अचीव नहीं हुआ। तो thirty multiply by two by three value कितना की, फाइव नाइन्टी। सर फाइव नाइन्टी कैसा आया, मैंने already twenty one lakh thirty thousand minus कर चुका हूँ। Then one lakh thirty thousand multiply by thirty, अब यहाँ पर कुछ नहीं आएगा रेसिप्रोकल में, सॉरी प्रोपोर्शन में, अमाउंट कितना आएगा, twelve lakh forty thousand. Again मैंने इन दोनों को माइनस कर चुका हूँ मैं, बस अब आपके आ जाएंगे। तो देखिए ये एंट्री हो चुकी है आपकी at the end of first year, at the end of second year, at the end of third year. इसके बाद आपका ये हो जाएगा एक्सरसाइज राइट। एक्सरसाइज कितने हुए हैं? One lakh twenty five thousand. Sir one lakh twenty five thousand कैसे लिखा आपने? देखिए यहाँ पर वन फिफ्टी थी टोटल, ठीक है, पहले आठ हज़ार चले गए, उसके बाद छः हज़ार चले गए, राइट, ऐसे था ना, उसके बाद फिर चार हज़ार फिर चले गए, राइट। उसके बाद फिर क-, क-, यहाँ पर एंड में क्या लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा था एंड में कि साढ़े बारह सौ एम्प्लॉयज़ ने कहीं गया, तो दिस मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड तो कितना आ गया, दिस मच। तो बस वही किया मैंने, तो देखो तो one lakh twenty thousand multiply by the exercise price that is forty, then one lakh twenty thousand multiply by the value of option that is thirty, then, uh, equity share capital as per face value and remaining amount goes to securities premium. बाकी कितने रह गए? अ, ये आपके आगे थे I guess one lakh thirty two thousand, हाँ one lakh thirty two thousand ना, उसमें से वन ट्वेंटी फाइव ने तो एक्सरसाइज कर लिए, बाकी कितने रह गए सात हज़ार, तो वो क्या हो गया लैप्स हो गए, तो ये उसके हिसाब से एंट्री होगी, ये अमाउंट आपका आ गया, दैट्स इट, राइट। सो ये था आपका on the basis of performance. Mainly जो इसकी कैलकुलेशन है वो ये थी कि how to calculate, uh, that is employ compensation expense, right. तो देखिए क्वेश्चन नंबर एट तो देखिए, अ, ऑलमोस्ट सेम है, तो उसको आप खुद ही कर लेना। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, ऑन फर्स्ट अप्रैल 2018। अच्छा स्टार्ट करने से मैं बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन जो है एक्चुअली, अ, 2022 के क्वेश्चन, अ, ईयर में आया था, बी कॉम ऑनर्स में, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, on, uh, first April, uh, 2018, uh, Paramatma limited grants 100 options to its 2100 employees at 240 when the market price is 360. The vesting date is that is 31st of March 2020. इसका मतलब स्टार्ट कहाँ से हुआ ये? From 1st April 2018 till 31st of March 2020, यानी दो साल का जो है vesting period था। The exercise date is that is 31st of March 2020, यानी दो साल का और एक्सरसाइज पीरियड दे दिया। At the end of one year, the company found that is 100 employees had left. At the end of year 2, company found 80 employees had left. At the end of third year, the company had found 192 employees had left. Only 1700 employees exercised their options on 31st of March 2022. The face value of the equity share is that is 10 rupees per share. Compute option expenses to be recognized in each year by fair value market. क्या पूछ रहे हैं यहाँ पर हमसे? हमसे पूछ रहे हैं एम्प्लॉइज कंपेंसेशन एक्सपेंस निकालो for at the end of each year. Easy है, कोई दिक्कत नहीं है वैसे। देखिए देखिए लास्ट पेपर था, अब इजी आ गया, वैसे बाई चांस की बात है। क्वेश्चन बनाए देखिए यहाँ पर, वैल्यू ऑप्शन कितना three sixty minus two forty that is one twenty right. तो ये तो हो गया आपका देखिए दो साल का vesting period, राइट, एंड ये हो गया आपका एक्सरसाइज पीरियड अगले दो साल का, ठीक है। तो देखिए टोटल जो है इक्कीस सौ एम्प्लॉयज़ को जो ऑफर किया था, ठीक है। तो आगे लिखा था कि at the end of first year जो है सौ लोगों ने छोड़ दिया, तो यहाँ पर कितना हो गया दो हज़ार के हिसाब से करेंगे calculation. At the end of second year लिखा था कि एट्टी एम्प्लॉयज़ ने छोड़ दिया, तो फिर ये इसके हिसाब से कैलकुलेशन करेंगे, राइट। और थर्ड ईयर में लिखा था कि आ, कुछ और लोगों ने छोड़ दिया, that means around one ninety two years, तो वो माइनस कर दिया। कैलकुलेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ कंपेंसेशन देखिए एम्प्लॉयज़ कैसे निकालेंगे, on thirty first March two thousand nineteen, two thousand multiply by hundred multiply by the value of option that is one twenty multiply by half. Sir half क्यों करा, vesting period तो दो साल का था ना, इसलिए हाफ लिखा। तो ये अमाउंट आ गया that is one crore twenty lakh amount. Then at the end of this कितने रिमेनिंग एम्प्लॉयज रह गए, this much amount, this this much employees multiply by ESOP shares multiply by value option multiply by two by two, ये आ गया amount, that means after deducting this much amount. Then at the end of third year जो है अब इतने एम्प्लॉयज रिमेन रह गए, ये हो गया, ये हो गया, अभी नेगेटिव आ गया, क्यों, क्योंकि मैंने इनको भी माइनस करा था, तो ये तो जनरल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा। वैसे हमसे बस ही पूछा था इसलिए मैंने यहाँ तक ख़त्म कर दिया, राइट। सो ये हो, हो गया आपका that is employee stock option plan. इसके बाद एक टॉपिक आपका रह गया जो मोस्ट लाइकली इसका सिमिलर है, इसका एक ही क्वेश्चन करेंगे तो मोर लेस आपका टॉपिक ओवर हो चुका है, राइट। तो देखिए इससे हार्ड एंड फास्ट मुझे लगता नहीं कुछ आएगा, अगर आपके बेसिक क्लियर है तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो easily. Alright, so this is the all about that is employee stock option plan. I hope you have understood very well. Thank you.